खबरें तो आप बहुत देखते होंगे, लेकिन खबरों को गहराई से जानने के लिए हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं। नमस्कार, Rajasthan Samvad में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ चेतना। gurjar में आपसी मनमुटाव किसी से छिपा नहीं है। कर्नल किरोड़ी बैंसला और HimmatSingh का गुट हमेशा से अपने तीखे तेवर को लेकर चर्चाओं में रहता है, लेकिन एक बार फिर दोनों के नेताओं के बीच मनमुटाव के खत्म होने के संकेत दिखाई दे रहे हैं, जिसमें बैंसला शायराना अंदाज में ये कह रहे हैं कि हमने तो ये जिंदगी जीने का सलीका बना लिया, किसी से माफी मांग ली और किसी को माफ कर दिया।
हमने तो ये जिंदगी जीने का सलीका बना लिया, हमने तो जिंदगी जीने का ये सलीका बना लिया, किसी से माफी मांग ली और किसी को माफ कर दिया।
गुर्जरों में आरक्षण आंदोलन के बीच छिड़े आपसी मनमुटाव के बीच कर्नल Kirori Singh Bainsla का यही वीडियो इसी शायरी पर सोचने को मजबूर कर रहा है कि कर्नल बैंसला HimmatSingh से माफी मांग रहे हैं या फिर उन्हें माफ कर रहे हैं। जो भी हो, लेकिन इस बार कर्नल साहब एक बार फिर से हिम्मत गुट को मनाने का प्रयास कर रहे हैं। सोशल मीडिया पर वायरल वीडियो में इसी बात के संकेत मिल रहे हैं। इस वीडियो के बाद चर्चाएं इसलिए हो रही हैं क्योंकि जहां दोनों नेता एक दूसरे से बात तक करना पसंद नहीं करते थे, वहीं दोनों नेता बयाना में 80 गांवों के पंच पटेलों के सामने अपनी बात रख रहे हैं। बैंसला के इस वायरल वीडियो में वे कह रहे हैं कि आप मेरे मित्र हैं, आंदोलन के साथी हैं, कौन सी जमीन की लड़ाई है हमारी, तेरे मेरे बीच में कौन सा खेत बट रहा है, तुम दौसा के मैं करौली का। कर्नल बैंसला ने भाजपा के नेता को दोनों के मतभेद कराने का दोष दिया। वो नेता ना तेरा नाम लेता ना मेरा लेता। bjp में शामिल होने के बाद gurjar संघर्ष समिति की नाराजगी के बाद एक पहला मौका था जब दोनों गुट एक साथ दिखाई दिए। gurjar नेता HimmatSingh ने सरकार को चेतावनी दी है कि जल्द ही gurjar आरक्षण समझौते की पालना की जाए और वार्ता के लिए बुलाया जाए, नहीं तो महापंचायत कर आंदोलन का आगाज फिर से किया जाएगा।
जिस वीडियो का आप जिक्र कर रहे हैं ये बयाना के नहरा क्षेत्र का है, जिसमें 80 गांव के पंच पटेल मौजूद थे, पूरी आरक्षण संघर्ष समिति मौजूद थी, हमारी टीम मौजूद थी। बैंसला जी ने जो सुलह, आपसी सुलह की पहल की, उस पहल का मैं स्वागत करता हूं। लेकिन मैं बैंसला जी से एक बात कहना चाहता हूं, बैंसला जी HimmatSingh से माफ़ी मत मांगिए, आप उन परिवारों से माफ़ी मांगे जिनके आरक्षण की लड़ाई में उनके लाल खो गए हैं, उन परिवारों से माफ़ी मांगिए। आप उन हज़ारों हज़ारों बेरोज़गार युवाओं से माफ़ी मांगे जो 4% भर्ती के लिए आज दर दर की ठोकरें खा रहे हैं। आप 4% की भर्ती के लिए, आप आरक्षण की लड़ाई के लिए जो दम भरते थे, उस आरक्षण की लड़ाई को बीच में छोड़कर, बीच चौराहे पर छोड़कर आप राजनीति में चले गए। आपको राजनीति आपको बहुत बहुत मुबारक हो। अभी 80 गांव के पंच पटेलों ने यह निर्णय लिया है कि 28 तारीख तक यदि सरकार ने वार्ता नहीं की तो हम नहरा क्षेत्र में बहुत बड़ी महापंचायत करेंगे और उस महापंचायत में आंदोलन का आगाज किया जाएगा। हमने स्पष्ट सरकार को चेतावनी दे दी है, राज्य सरकार को चेतावनी दे दी है कि हमारी 4% की जो प्रक्रियाधीन भर्तियां हैं, जो 2013 से 2019 तक जो भर्तियां निकली हैं, जिसमें 4% रिजर्व था, उन पदों को भरिए और जो, जो भी देवनारायण योजना में जो भी खामी, खामी रह गई है उस खामी को पूरा करिए। जहाँ जहाँ देवनारायण योजना लागू करनी है गुर्जर बाहुल्य क्षेत्र में, उस योजना को सुचारू रूप से चालू किया जाए। इसके लिए हम जल्दी ही सरकार से मिलने वाले हैं।
अगर आप डिजिटल मीडिया एक्सपर्ट बन जाते हैं तो जॉब्स के कई रास्ते खुलेंगे ही, बल्कि अगर आप जॉब ना करना चाहें तो कम इन्वेस्टमेंट में आप अपने बिजनेस को भी शुरू कर सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए कॉल कीजिए।